सो, अभी हम Kalpattu Village की कहानी पढ़ रहे थे और हमने देखा कि किस तरह वहाँ पे रहने वाले जो लोग थे वो अलग अलग एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व थे। वहाँ पे नॉन फार्म एक्टिविटीज़ भी परफॉर्म की जाती थी और farming एक्टिविटीज़ भी परफॉर्म की जाती थी और जो मेन क्रॉप थी वो थी पैडी। और फिर हमने तुलसी की कहानी पढ़ी और देखा कि किस तरह तुलसी को रामलिंगम के खेत में काम करना पड़ता था ताकि वो थोड़ा पैसा कमा पाए, और वो सिर्फ उसे खेतों में ही काम नहीं करना पड़ता था, इसके अलावा अपने घर को चलाने के लिए उन्हें और भी काम करने पड़ते थे, जैसे कि पानी लाना, लकड़ियाँ इकट्ठा करना, तो ये सब काम करने पड़ते थे। और जो तुलसी का हस्बैंड था वो रमन, वो भी बहुत ज़्यादा मेहनत करता था, वो पेस्टिसाइड्स वगैरह स्प्रे करता था और जब काम का टाइम नहीं होता था, जब खेतों में काम नहीं मिलता था, तब वो अलग अलग जगह पे या टाउन्स वगैरह में काम ढूंढने जाता था या फिर वो जो रिवर से सैंड निकलती है उनको लोड करता था। इस तरह उन्हें बहुत ही ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती थी और वो इतना इतनी मेहनत करने के बाद भी वो इतना सफिशिएंट नहीं कमा पाते थे कि वो थोड़ा बहुत सेव कर पाएँ अपने डिफ़िकल्ट टाइम के लिए। Now we will study the story of Sekar and we will look that the Sekar is in better place than Tulsi. मतलब कि जो शेखर की जो कंडीशन है वो तुलसी से फिर भी बेटर है। क्यों? क्योंकि शेखर के पास फिर भी कुछ ज़मीन है, ठीक है। हमने देखा तुलसी के पास तो बिल्कुल भी ज़मीन नहीं थी, उन्हें दूसरे की ज़मीन पर काम करना पड़ता था। बट शेखर जो है इसके पास थोड़ी सी ज़मीन है, इसके पास टू एकर्स ऑफ ज़मीन है, right. He has two acres of ज़मीन ऑफ लैंड। तो चलो शेखर से बात करते हैं। तो शेखर बताता है कि उसकी फैमिली ने अभी अभी अपने खेतों की कटाई की है, जो पैडी है अभी अभी उसकी हार्वेस्टिंग की है और अब पैडी को हार्वेस्ट करने के बाद उन्हें अपने घर पर लाना है। शेखर एंड उनकी फैमिली मिलकर सारा काम खुद ही कर लेते हैं, उन्हें किन्हीं लेबर्स वगैरह को हायर नहीं करना पड़ता। जैसे रामलिंगम है, उसके पास तो बीस एकड़ ज़मीन थी, तो उसको बहुत सारे लेबरर्स को हायर करना पड़ता था ताकि वो खेतों में काम करवा पाए। बट क्योंकि शेखर के पास तो है ही बहुत कम ज़मीन, तो सारा काम उनकी खुद की फैमिली मिलकर कर लेती थी। बट जब हार्वेस्टिंग का टाइम आता था, जब कटिंग का टाइम आता था, तो वो अपने दूसरे स्मॉल फार्मर्स की हेल्प ले लिया करता था खेतों को कटवाने में, और बदले में वो भी उन लोगों की हेल्प कर देता था उनके फील्ड्स को काटने में, हार्वेस्ट करने में। शेखर जो है वो एक स्मॉल फार्मर है, इसके पास इतनी ज़्यादा ज़मीन नहीं है, तो इतना पैसा भी ये नहीं कमा पाता। तो शेखर को जो ट्रेडर्स हैं उन पर डिपेंड रहना पड़ता है लोन के लिए। तो ट्रेडर्स से ये seeds and fertilizers as loan लेते हैं और इस लोन को वापस देने के लिए इन्हें अपनी जो फसल उगाते हैं ये वो वापस उस ट्रेडर को ही बेचनी होती है। तो मतलब क्या होता है कि लोन देने से पहले ट्रेडर एक कंडीशन रखता है कि मैं तुम्हें लोन तभी दूंगा जब तुम ये सारा जो भी माल है, जो भी तुम उगाओगे, your crop, you have to sell it to me only, you can not sell it to someone else और इन द मार्केट. तो ऐसा वो कहता है। और होता क्या है कि जब वो लोगों से जिनसे जिन्होंने उससे लोन लिया है, जब वो लोग अपनी फसल आके उसे बेचते हैं तो वो नॉर्मल जो मार्केट प्राइस चल रहा होता है वो उससे कम प्राइस पे उन लोगों को पैसा बेच देता है। अब इसमें क्या होता है, जो लोग लोन ले रहे हैं उनको बहुत ही ज़्यादा दिक्कत हो गई है ना। पहली बात तो वो लोन ले रहे हैं और उस लोन को चुकाने के चक्कर में उन्हें कम पैसा मिल रहा है। अगर वो अपना वही फसल अगर मार्केट में जाके बेचते तो उन्हें ज़्यादा पैसा मिलता, फिर उस पैसे से वो अपना लोन भी चुका पाते और फिर भी कुछ उनके पास पैसा बच जाता। बट ये जो ट्रेडर्स हैं ये इनके साथ एक तरह से एक्सप्लॉयटेशन करते हैं, ठीक है। वो इनसे कंडीशन रखते हैं और ऐसा नहीं कि सिर्फ एक ट्रेडर, आप बोलोगे तो फिर उस ट्रेडर के पास जाने की क्या ज़रूरत है, कहीं और से लोन ले लो। अब होता ऐसा है कि जितने भी ट्रेडर हैं उनकी सबकी कंडीशन यही होती है, वो सब यही कंडीशन रखते हैं कि तुम्हें अपनी फसल सिर्फ मुझे बेचनी होगी। और वो पैसा कितना देते हैं, बहुत कम देते हैं उन्हें, जो मार्केट में चल रहा होता है उससे काफ़ी कम प्राइस में उनको वो फसल खरीदते हैं। तो शेखर जो है उसको अपने खेत से लगभग 60 बैग्स ऑफ पैडी मिल पाएगा और इनमें से कुछ जो है वो ट्रेडर को बेच देगा ताकि उसका लोन सेटल हो जाए, ताकि वो अपना जो भी कर्ज लिया उसको चुका पाए, और जो भी बचेगा फिर वो अपने घर में यूज़ करेगा। अब जितना भी बचा है उसके पास अपने लोन को सेटल करने के बाद जितने भी बैग्स ऑफ पैडी उसका बचा है, that will last only eight months, वो आठ महीने तक ही चल पाएगा। अब ऐसा तो है नहीं कि भूख भी आठ महीने ही लगेगी, भूख तो आठ महीने के बाद भी लगेगी ना, भूख तो डेली लगती है। तो अब उस टाइम पर जब उनका खाना ख़त्म हो जाएगा, जब उनका पैडीज ख़त्म हो जाएंगे, तो उस टाइम पे खाना खाने के लिए, पैसा कमाने के लिए उन्हें फिर और जगह काम ढूंढना पड़ता है। तो उस टाइम पे क्या होता है कि जो शेखर है वो रामलिंगम के राइस मिल में काम करता है, जहाँ पे वो जो आसपास के जो गांव हैं वहाँ के फार्मर्स से पैडी कलेक्ट करवाता है। तो थोड़ा सा पैसा वो रामलिंगम के मिल से कमा पाता है। और इसके बाद इनके पास एक हाइब्रिड काउ भी है जिसका ये दूध कोऑपरेटिव में सेल कर देते हैं। मिल्क कोऑपरेटिव जो है वहाँ का लोकल, वहाँ पे वो सेल कर देता है और उससे भी उन्हें थोड़ा बहुत पैसा मिल जाता है। अब एक तरह से हमने तीन लोगों की कहानी पढ़ ली है, भले ही हमने रामलिंगम के बारे में एक अलग से सेक्शन नहीं पढ़ा है, बट शेखर और तुलसी के थ्रू हमने रामलिंगम की लाइफ के बारे में थोड़ा बहुत आइडिया लगा लिया है। Now if we will compare these three people, we will look that Tulsi जो है उनकी कंडीशन बहुत ही ख़राब हो चुकी है, उन्हें लेबरर्स की तरह काम करना पड़ता है और वो दो वक्त की रोटी भी बड़ी मुश्किल से कमा पाते हैं, उन्हें डेली वेज की तरह, वेजर्स की तरह काम करना पड़ता है। फिर हमने शेखर की कहानी देखी। शेखर की कंडीशन जो है वो तुलसी से थोड़ी बेटर है, इनके पास तो भी थोड़ी बहुत ज़मीन है, इसके पास फिर भी टू एकड़ ऑफ ज़मीन है, बट तुलसी के पास वो भी नहीं है। तो शेखर जो है वो अपनी ज़मीन पे खेती बाड़ी करता है और उससे थोड़ा बहुत पैसा कमाता है, बट ये इतना भी बेटर कंडीशन में नहीं है कि सब कुछ बड़े आराम से कर ले। उस जो भी ज़मीन है इनके पास उस पर फसल उगाने के लिए भी इनको लोन लेना पड़ता है, और जब लोन ले लेते हैं तो और भी बुरी कंडीशन में फंस जाते हैं। क्यों? क्योंकि ट्रेडर, रामलिंगम जैसे ट्रेडर जो बड़े व्यापारी हैं, जो बड़े ज़मींदार हैं, वो इनको लोन देते हैं एक कंडीशन पे कि सारा माल जो है वो तुम सिर्फ हमें ही बेचोगे, और जिस वजह से इन लोगों को बहुत प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है। फिर शेखर जो है वो बाकी जगह काम करता है, जैसे कि वो राम रामलिंगम की राइस मिल में काम करता है, उसके पास एक काऊ भी है। तो इस तरह शेखर कमा पाता है। और अगर हम देखें तो रामलिंगम की कंडीशन, तो रामलिंगम जो है उसके पास तो बहुत ही ज़्यादा ज़मीन है, तो वो ज़मीन से पूरा अपनी फसल वसल उगाता है और मार्केट में बेचता है। अब मार्केट में तो ज़्यादा पैसा मिलता है उनको, और जो ये लोन वगैरह देते हैं नॉर्मल छोटे फार्मर्स को, उनसे कम पैसे में खरीदते हैं और जो भी फसल इनको मिलती है उनसे उनको मार्केट में बेच देते हैं, तो इनको और प्रॉफिट मिल जाता है। समझ रहे हो? मान लो मार्केट में रेट चल रहा है टेन रुपीज़, तो ये लोग क्या करते हैं, जो ट्रेडर्स हैं ये लोग उनसे जिनको इन्होंने लोन दिया है उनसे कहते हैं कि चलो हम तुमसे तुम्हें आठ रुपये में हम फसल खरीदेंगे तुमसे, तो दो रुपये कम में खरीद रहे हैं। और जब ये आठ रुपये में खरीदेंगे, जो बड़े ट्रेडर्स हैं उन्होंने तो आठ रुपये दिए, अब उनके पास फसल आ गई, अब ये जाके मार्केट में बेच देंगे। अब मार्केट में कितना पैसा मिलेगा इन्हें, दस रुपये, ठीक है। जो मार्केट में लोग खरीदेंगे वो इन ट्रेडर्स को दस रुपये देंगे, तो इन्हें दो रुपये का फायदा हो गया कि नहीं, और इन बेचारे स्मॉल ट्रेडर्स को प्रॉब्लम फेस करनी पड़ी कि नहीं। तो इस तरह से जो छोटे फार्मर्स होते हैं, जो लेबरर्स होते हैं, उन्हें काफ़ी ज़्यादा एक्सप्लॉयटेशन का सामना करना पड़ता है।